सब अपने घरों में बंद हो गया है जो भी कर रही है या जो भी इन्फोर्मेशन दे रही है उसको लेते रही है और उसके हिसाब से अपने स्टैब लेना आगे और मज़े करो यार गर में भी काफी मज़ा आता है ऐसी बात नहीं है तो अब मैं आदो मुद्दे की बात में के मैं वीडियो बना क्यों रहा हूं वीडियो बनाने का जो मेरा अभी मकसद है मेरे पास दरसल जो यह भी कोरोना से रिलेटिड कुछ मैसिज फोरवर्ड हो रहे ह मेरे पास कुछ फोरवर्डिड मैसिज आए दे और उन मैसिज में क्या था कि एक तो था कि आप कोरोना से रिलेटिड इंफोर्मेशन अगर आपको चाहिए तो उसके लिए आपको एक एप इंस्टॉल करने के लिए बोला जारो उस मैसिज के कोड़ और उसमें कुछ लिंक पहल भी दिये गये हैं जो third party एप है और कुछ मैसिज ऐसे आ रहे हैं कि AWA Keeping App और वह और उसके उपर मैने थोड़ा सा रिसर्च किया इंट्रेस्टिंग जानगानिया जो है मेरे को मिली और वही चीज में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ होपसो आपके लिए एक काम की होंगी और बहुत से लोगों के लिए वो शायद काम भी आजे क्योंकि बहुत सारे लोग बिना सोचे समझे लिए कुछ लिंक्स आते हैं उनके पास और उनके ओपर क्लिक कर देते हैं जो भी हैं सब लोग फ्री हैं अपने गर में और बहुत सारे लोग इंटरनेट का इस्तमाल कर रहे होंगे तो इंटरनेट से जुड़ ही मैं आपके चीज बोलने वाला हूँ कि आप इंटरनेट यूज करें लेकिन उसमें कोरोना वाइरस से रिलेटिड कुछ भी अगर आप सर्च कर रहे हैं या कुछ डाउनलोड कर रहे हैं तो उसे बहुत ध्यान से करना बढ़ेगा आपको क्योंकि कॉरोना वाइरस से रिलेटिड Оulthorize Information बहुत ही कम है ठीक है और इसी वज़ए से बहुत सारे लोग गल्ती कर रहे हैं पैनिक के चक्कर में बहुत सारे लोग कुछ भी इंस्टॉल कर रहे हैं या कुछ भी search कर रहे हैं और गलत information ले पा रहे हैं और अगर आपको अपना नुकसान होने से बचाना है तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए और इसको forward भी करना दूसरों के साथ अगर आपको ठीक लगे तो सबसे पहली बात तो आपको ये करने हैं कोरोना वाई से रिलेटिड आपको कुछ भी search नहीं करना है बेफलतू का ठीक है खास करके उससे रिलेटिड कोई एप आपको install नहीं करनी है अभी इंटरनेट पे जो forwarded message ही जा रहे हैं उसके अंदर एक चीज आई हुई है कि कोविड लोक करके एक कोविड नाइटिड एक एप आईए कोविड लोक एप के नाम से और वो एप जो है आपको डाउनलोड नहीं करनी है क्योंकि उस एप ये दावा करती है कि आपके आस पास कितने कोरोना वाईरस से infected लोग हैं उसके बारे में आपको पता चलेगा लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दरसल अगर आप ये एप डाल लेते हैं या कोई भी डाल लेता है तो उसके फोन के हैक होने के chances बहुत ही ज्यादा है दरसल बहुत सारे फोन हैक भी हो चुके हैं और जो hackers हैं वो फिर उनके data को वापिस restore करने के लिए या उनके data को छोडने के लिए वो उनसे पैसे चार्ज कर रहे हैं ये जो app है ये अगर आप डाल भी लेते हैं तो ये आप से एक battery optimization का access मांगेगा जिसमें आप allow भी करते हैं फोन के अंदर allow और block का option आदा है allow और deny का option आदा है किसी में yes और no का option आदा है तो आपको अगर आपने इसको yes कर दिया तो ये app जो है अगर आप फोन को lock करके भी रख देंगे तो भी ये चलती रहेगी background में और ये अपना काम करती रहेगी और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके फोन का data hack हो रहा है और इसके बाद जैसे ही आप इसको access को अगर आप yes कर देते हैं तो इसके बाद आपके फोन में एक और permission ये मांगेगा और और permission क्या है कि आपके आसपास के area को scan करने इसे related कुछ ऐसी access मांगेगा जिससे आपको ये पता चले कि आपके आसपास क्या हो रहा है और कितने लोग infected हैं ऐसा scan करने के लिए ये आपसे मांगेगा लेकिन असल में वो scan नहीं होगा वो आपके जो screen फोन की उसको totally record करेगा और जो hackers हैं उनके पास जो भी आप अपनी screen पे देखेंगे type करेंगे कुछ भी अगर आप show हो रहा होगा आपकी screen पे वो सारी की सारी information record होके hackers के बाद जा रही होगी आखरी में इसके बाद ये जो permission मांगता वो lock activate screen की permission मांगता है अगर आप उसको activate कर देते हैं तो उसके बाद आपका phone lock हो जाएगा और आप कुछ भी अपने phone में access नहीं कर पाएंगे और उसके बाद सिर्फ एक message आपको screen पे show होगा और वो होगा hackers का और उसके अंदर वो आपसे चार्ज करेंगे वो भी bitcoin की form में जिसमें आपको वो 500 डॉलर भी मांग सकते हैं 1000 डॉलर भी मांग सकते हैं और उससे भी ज़्यादा खतरनाक बात यह है क्योंकि आजकल जो लोग UPI का इस्तमाल कर रहे हैं अपने phone के अंदर वो लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यह खत्रे की गंटी है क्योंकि उनके phone की जितने भी password वगरा है वो सारे के सारे आप phone में type करते हैं और जो screen record होके hackers के पास जा रही होगी वो सारे की सारे उनको show हो रही होगी कि आपने क्या press किया है और क्या नहीं press किया है वो सब उनको पता जलेगा और जिसकी वज़े से आपके bank balance what लग जाएगी उसकी और वो खाली हो सकते हैं लेकिन इसमें यह है कि आप पहली बात तो इस तरीके की कोई भी app को install ही मत करिये ना तो आप जो whatsapp या sms के थुरू आपके पास या facebook के थुरू अगर आपके पास कोई messages आ रहे है उनको totally ignore करिये क्योंकि उसमें ऐसा कुछ भी सचाई नहीं है कोई भी company आपको free का internet नहीं देने वाला भाई तो सबसे पहली बात तो इस चीज को ध्यान में रखना ही चोड़ दो और उसको पहली बात तो अपने तक ही रोक लो अगर आपके पास कोई ऐसा message आया तो इसे forward ही मत करिये क्योंकि बहुत सारी myth फैले हुए है और उपर से coronavirus के नाम पेज़ को whatsapp पे शेर किया जा रहा है जिससे क्या हो रहा है कि लोग सोच रहे है कि इससे किसी का भला हो जाएगा तो वो इसको forward कर देते हैं लेकिन इससे ऐसा कुछ भी भला नहीं होने वाला उल्टा आपका नुकसान होने वाला है और दूसरे का भी आप अपने नुकसान कर वा लेंगे तो इससे अच्छा है कि इस चीज को forward आगे करें ही न अगर आप चाहें तो अगर आपको कोई आप डालनी भी है तो आप Google Play Store के अंदर जा सकते हैं वहाँ पे आप COVID के अगर नाम से सर्च करेंगे तो WHO के link वाली जो app होगी वो आप डाल सकते हैं वहाँ पे आपको शायद कुछ नहीं update मिल जाएं और वो COVID-19 के नाम से मिलेगी आपको और वहाँ पे WHO का link जरूर होगा उस app का नाम जो है कोवा और दूसरी जो app है वो है COVID-19 feedback करके एक app है जो की government of India की है जिसको भी आप install करके उसमें कुछ जानकारी अगर लेना चाहरे हैं तो आप ले सकते हैं और इन दो apps के अलावा कोई भी app इस time में बिलकुल भी install मत करिये कोई भी अगर आपको भेज रहा है link तो आप उसको totally ignore करिये, delete करिये और किसी को भी forward मत करिये किसी भी third party website को भरोजा नहीं करना, सिर्फ वोसिप आप WHO की website पर जाके देख सकते हैं वो भी original site पर अगर आप जाएंगे तो आपको data मिलेगा दूसरा Indian government जो आपको authorization वाली जो websites हैं, सिर्फ वहीं पर जाके आप check out करिये या फिर आप news agency की sites हैं, बहुत सारी जैसे आज तक है, ABP है या फिर India Today की sites हैं, कोई भी अगर आपको news agency जो authorized हैं इस चीज़ को देने के लिए जो information दे सकते हैं, सिर्फ उनी sites के ओपर जाके आप information देखिए, कि क्या सच है और क्या जूट है अगर आपको WHO की site पर जाना है, तो उसकी original website जो है www.who.int ये मैंने description में भी मैं इसको mention कर दूँगा, साथ में जो है, मैं screen पर भी आप देख पारे होंगे इसका address इसके अलावा जो ministry of health की, जो website अपने Indian government की, वह हम आपको बता रहा हूँ www.mohfw.gov.in तो ये website authorized है, इस चीज के ओपर आप जाके जो भी आपको data देखना है, वो देख सकते हैं एक चीज जो आपको नहीं करनी है, वो ये भी है, कि आपको किसी भी self-tested kit के बारे में सर्च नहीं करना है, क्योंकि ऐसी अभी तक कोई भी market के अंदर kit available नहीं हुई है, कि जिससे आप अपना खुद से टेस्ट कर भाएं, तो आप किसी भी ऐसी चीज के चक्कर में मत है, कि आप सोचें कि self-tested kit में ले लेता हूं, और उससे मैं अपना टेस्ट कर पाऊंगा, तो ऐसी कोई भी kit जो है, टेस्टिंग kit अभी market में available नहीं है, तो चीज आपको इग्नोर करनी है, वो ये है, कि जो आपके पास messages आ रहे हैं fake, जिसमें बहुत सारी चीजे लिखी और ना ही उसको किसी अपने friend को या relative को forward मत करिये, मैंने बहुत सारे देखा कि मेरे पास दुनिया भर के मेरे पास messages आये हुए है, लेकिन मैंने उनको भी personally भी message करके मैंने उनको बोला है कि please आप ये चीज फोरवर्ड मत करिये, क्योंकि इसमें आपका भी नुक्सान है, और करिये, वीडियो को जो भी देख रहा है उसको या तो forward करिये, अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को subscribe करिये, लाइक करिये, comment जरूर करके मेरे को बताईए कि information आपके काम की है या नहीं है, जै हिन जै भारत!